Hello everyone, hi, good morning, welcome to all of you. I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। और अभी मॉर्निंग की शुरुआत हो गई है। तो यहाँ पे मैंने ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं रात में सोक करके रखी थी और मैं बना रही हूँ आज एक हेयर सीरम बोल सकते हैं। तो ये है रोज़मेरी, और रोज़मेरी हमारे बालों के लिए बहुत अच्छा है, ये पता ही होगा आपको। और उसी के साथ मैं कुछ सीड्स भी डाली हूँ उसमें। तो मेरे पास ड्राइड रोज़मेरी बहुत पहले से थी, तो मैंने सोचा बना लेते हैं इसको। और कुछ टाइम पहले भी मैंने इसको ट्राई किया था, लेकिन तब मैं बहुत कंटिन्यू नहीं कर पाई थी, कुछ दिन किया था फिर मैंने बीच में छोड़ दिया था। तो मैंने सोचा इस बार अच्छे से ट्राई करके देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने रात में रोज़मेरी थोड़ा सा सोक कर दिया और उसके साथ मेथी के दाने और कलौंजी के दाने दोनों ही डाल करके साथ ही में तीनों सोक कर दिया था। मेथी के तो इसलिए मैंने डाले थे दाने क्योंकि आपको पता ही है मेथी हमारे बालों के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और कलौंजी के सीड्स इसलिए डाले कि मैंने कहीं तो देखा था, मुझे भी बिल्कुल भी कंफर्म नहीं है, बट मैंने कहीं तो देखा था कि जो कलौंजी के सीड्स होते हैं वो हमारे बालों को ग्रे होने से बचाते हैं, तो मैंने सोचा इसे भी डाल देती हूँ। तीनों को ही एक साथ डाल करके और उसके बाद मैंने पानी डाल करके इसको रात भर के लिए सोक कर दिया। पूरी रात सोक करने से ये होगा कि इसके अंदर की जो भी चीज़ें हैं वो पानी में अच्छे से आ जाएंगी और उसी पानी में ही इसको मैं उबाल दूंगी। तो अब मैं इसको एक सॉस पैन में ट्रांसफ़र कर दे रही हूँ यहाँ पे। तो स्टोव पे जो सबसे छोटा वाला फ्लेम होता है उस पे मैंने सॉस पैन में इसको रख दिया है और जब तक मैं अपना पानी वगैरह पीऊँगी तब तक ये उबलना भी शुरू हो जाएगा। तो मैं पानी वगैरह पी के आ गई हूँ और यहाँ पे ये उबलना शुरू हो गया है। तो मैंने मीडियम फ्लेम पे रख के इसको उबाला है अच्छे से और चलाते हुए यहाँ पे मैं उबाल रही हूँ। और अब मैं इसको लो फ्लेम पे करके एकदम सिम पे करके इस पानी को आधा होने तक उबालूंगी, क्योंकि हेयर सीरम हमें बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए और वो जितना कॉन्सेंट्रेटेड रहेगा उतना अच्छा होगा। तो ये अब मैं इसको लो फ्लेम पे करके और इसको मैं छोड़ दूँगी जब तक कि ये आधा नहीं हो जाता है पानी। तो आज मुझे सुबह सुबह याद आ गया डिटॉक्स ड्रिंक बनाने के लिए, अदरवाइज़ मैं भूल जाती हूँ तो फिर बना नहीं पाती हूँ। इस पानी को क्या होता है कि इसको प्रिपेयर करके और दो से तीन घंटे के लिए छोड़ना होता है, उसके बाद उसी पानी को फ़िल्टर करके पीना होता है। तो ये डिटॉक्स ड्रिंक काफ़ी अच्छा है बॉडी में जितनी भी टॉक्सिन्स होते हैं उसको निकालने के लिए। बट पहले मैं काफ़ी कंटिन्यूसली इसको यूज़ करती थी, आ, अभी ऐसा हो गया है कि जब जब याद आता है तब तब बना लेती हूँ और हम पी लेते हैं। तो इसके लिए चाहिए होता है एक खीरा और जो भी सब्जियां इसमें डालें, जो भी चीज़ें डालना है ना उसको अच्छे से साफ़ करना है, क्योंकि सारी चीज़ें हम छिलके के साथ डालेंगे। तो यहाँ पे मैं एक खीरे को कट कर ली हूँ, उसके साथ एक लेमन रहेगा, एक इंच अदरक का टुकड़ा रहेगा और दो तीन स्टेम्स रहेंगे पुदीने के पत्ते के। खीरा और लेमन और जिंजर जितना पतला हो सके उतना पतला कट करना है। तो यहाँ पे मैंने इनकी स्लाइस कर ली है और जिंजर को आप ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे तीनों चीज़ों को चॉप करने के बाद मैं एक ग्लास जार में यहाँ पे डाल दे रही हूँ और उसके बाद इसमें पूरा एक लीटर तक का पानी फिल करना है।
तो पानी मैंने इसमें फिल कर दिया है और अब मैं इसमें ऊपर से डाल रही हूँ ये दो तीन स्टेम्स पुदीने के। तो ये पुदीने के पत्ते डिटॉक्सिफिकेशन में काफ़ी हेल्प करते हैं और ये हमारा वाटर रेडी हो गया है। अब मैं इसको साइड में रख दूँगी और करीबन नौ बजे के बाद मैं इसको फ़िल्टर करके अपने बॉटल में फ़िल करके और इसको मैं पीऊँगी। ये थोड़ा सा पानी जो है ना बिटर होता है, थोड़ा सा कड़वा होता है, लेकिन एक बार जब आदत हो जाती है तो कभी-कभी आराम से पिया जा सकता है। तो जो हेयर सीरम मैं अभी बना रही हूँ ये मैंने प्लेन रोज़मेरी का कुछ टाइम पहले बनाया था। तो इस वाले स्प्रे बॉटल में मैं इसको यूज़ करती थी। तो अभी मैं खोल के यहाँ पे चेक की हूँ तो इसमें से स्मेल बिल्कुल भी नहीं आ रही है। इसका मतलब कि मैं इसको बाहर रख सकती हूँ आराम से, क्योंकि अभी मैंने मेथी और वो सब भी डाला है, थोड़ी सी क्वांटिटी भी ज़्यादा बनाई है। तो मैंने देखा इसमें स्मेल बिल्कुल नहीं आ रही है, तो मैं कंफर्म हो गई कि मैं इसको बाहर आराम से रख के यूज़ कर सकती हूँ। तो अब मैं इसको वॉश करके थोड़ा सा ड्राई कर लूँगी। तो आज मैं लंच बॉक्स रेसिपी में बना रही हूँ matar pulao. One cup and one fourth cup जो बासमती राइस है उसको धो करके मैंने इसमें सोक कर दिया है। आप इसको नॉर्मल चावल से भी बना सकते हैं। आ, हल्की हल्की प्री प्रिपरेशन हो गई। दूध को भी मैं यहाँ पे रख दे रही हूँ, तब तक दूध में भी उबाल आ जाएगा। और ये प्री प्रिपरेशन के बाद मैं अब जाती हूँ आरओ को उठाने के लिए। मैं उसको उठा करके और मैं कोशिश करती हूँ कि मैं ब्रश उसको खुद कराऊँ। कभी बहुत जल्दी होती है तो मैं नहीं करा पाती हूँ, अदरवाइज़ मैं ब्रश उसको खुद कराना प्रेफर करती हूँ, क्योंकि बच्चे दांत अच्छे से साफ़ नहीं करते हैं और मैं कराती हूँ तो फिर वो गेम नहीं होता है, वो सच में टीथ साफ़ होता है और वो खुद जाता है तो वो फिर खेलता है। तो मैक्सिमम ऑफ द टाइम मैं ही उसको ब्रश कराती हूँ और नहलाती मैं ही हूँ, क्योंकि बाथरूम में भी बच्चे बहुत टाइम वेस्ट करते हैं। और, और जब मैं ब्रश कराने आती हूँ तभी मैं बाथरूम में पानी भी ऑन करके आ जाती हूँ, क्योंकि हल्के गुनगुने पानी से मैं उसको नहलाती हूँ, तो इसलिए गीज़र ऑन करके पानी भी मैं साथ में फिल करती रहती हूँ, ताकि वो ब्रश करके आएगा फिर उसी मोड में उसको मैं तुरंत भेज देती हूँ नहाने के लिए और वो फिर नहा के आ जाता है। तो यहाँ पे मैं मटर पुलाव का प्रिपरेशन कर रही हूँ। उसके लिए स्लिट्स किए हुए ऑनियंस मैं यहाँ पे कट कर रही हूँ। तो ऑनियंस मैं यहाँ पे नियरली दो ऑनियन ऑनियंस कट की हूँ और कुकर में ही इसको बनाना है तो बहुत जल्दी से ये बन जाता है। तो मैंने इस कुकर में डाला है थोड़ा सा घी और थोड़ा सा तेल और इसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़े से खड़े मसाले। तो खड़े मसाले में ज़्यादा कुछ नहीं, दो बड़ी इलायची, आप चाहें तो छोटी इलायची भी डाल सकते हैं, बट दो बड़ी इलायची, दो तीन लौंग, कुछ दालचीनी के टुकड़े और तेज़पत्ता हो तो वो, बस इसे डाल करके और इसमें थोड़ा सा कैश्यूज़ डाल दिया है मैंने, कैश्यूज़ डाल करके और इसको मैं हल्का सा भून लूँगी। आ, किसी भी पुलाव में ना काजू काफ़ी अच्छा लगता है, तो कैश्यूज़ डालो तो टेस्ट अच्छा लगता है, वो बीच बीच में जब क्रंची क्रंची आता है तो। उसके बाद इसमें मैं यहाँ पे कटे हुए प्याज डाल दे रही हूँ और इस प्याज को एकदम ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा जब ये सॉफ्ट होना शुरू होगा तभी इसमें मैं जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल करके इसको भूनूंगी। तो जब तक यहाँ पे प्याज फ्राई हो रहा है तब तक मैं यहाँ पे बना रही हूँ पुलाव के साथ खाने के लिए सालन, जो कि होगा pyaz ka salan, जो कि बहुत टेस्टी लगती है। आप किसी भी वेजिटेबल बिरयानी या पुलाव के साथ बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने कढ़ाई में डाला है करीबन दो टेबल स्पून के करीब मूंगफली के दाने, और ये मूंगफली पहले से भुने हुए हैं तो इसलिए ये जल्दी से बन जाएगा। तो मैंने उसी के साथ थोड़े से पॉपी सीड्स और थोड़ा सा तिल, सफ़ेद तिल मैंने डाल के तीनों को अच्छे तरीके से भूना है। अच्छे से भुन जाने के बाद इसको मिक्सी जार में यहाँ पे निकाल ले रही हूँ मैं। हल्का सा इसको ठंडा करूँगी, उसके बाद इसमें पानी डाल करके उसको अच्छे से पेस्ट करके साइड में रख दूँगी मैं। और साथ में यहाँ पे मेरा ऑनियन और जिंजर गार्लिक पेस्ट अच्छे से भुन चुका है। अब मैं यहाँ पे फ्रेश मटर डाल रही हूँ और आप फ्रेश मटर की जगह पे फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हैं। अब इसको अच्छे से यहाँ पे करीबन एक मिनट तक मैं भूनूंगी और भूनने के बाद फिर यहाँ पे मैं जो भीगे हुए चावल हैं उसको मैं डाल दूंगी। नॉर्मल चावल का अगर आप पुलाव बनाते हैं तो उनको ज़्यादा देर तक ना भिगोएं। अच्छे से एक बार यहाँ पे भून लूँगी इसको मैं, उसके बाद मैं यहाँ पे डालूँगी पानी। तो पुलाव में पानी का रेशियो मैं ऐसा डालती हूँ कि अगर एक कप चावल है तो वन एंड हाफ कप में पानी डालती हूँ। तो यहाँ पे मैंने वन कप और वन फोर्थ कप चावल लिया था, तो इसलिए मैं दो कप और वन फोर्थ कप पानी डाल करके इसको अच्छे से एक बार उबाल ले रही हूँ। और उसके बाद इसमें नमक डाल करके एक बार नमक को टेस्ट करके और फिर फाइनली कुकर का ढक्कन बंद करके विज़ल आने के लिए मैंने छोड़ दिया। आप यहाँ पे धनिया का पत्ता हो तो ज़रूर से डालिएगा, टेस्ट अच्छा आता है। मेरे पास नहीं था तो मैंने नहीं डाला। तो पुलाव बनने के लिए रख दिया है मैंने और अब सालन की कुकिंग करते हैं। तो यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाला है मैंने, इसमें अब थोड़ा सा तड़का देंगे। सरसों के दाने और जीरा डाल करके तड़का दिया है मैंने, साथ में थोड़ा सा हींग डाला है और उसके बाद स्लिट करके एक प्याज को डालेंगे और इसको थोड़ा सा भूनेंगे। प्याज बहुत सॉफ्ट नहीं होना है, हल्का सा ही जब वो क्रंचीनेस ही रहेगा तभी इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल करके और इसको भूनने के बाद इसमें कुछ मसाले डालेंगे, जैसे कि हल्दी पाउडर, नमक, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर। इन तीनों को डाल करके प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लूँगी मैं। और उसके बाद जो मैंने पेस्ट बना करके रखा था मूंगफली पॉपी सीड्स का, उस पेस्ट को मैं इसमें डाल करके अच्छे से मिक्स करने के बाद उसी मिक्सी जार में थोड़ा सा और पानी डाल करके अच्छे से मिक्सी जार को क्लीन कर लेना है, ब्लेंडर को, और फिर इसमें डाल देना है। पानी इसमें थोड़ा सा शुरू में ज़्यादा ही पड़ता है क्योंकि अच्छे से इसको पकाना होता है। और उसके बाद इसमें मैंने पानी डाल करके इसको फुल पे करके थोड़ी देर के लिए पकाया है। जब तेल ऊपर आने लगता है तो यहाँ पे मैं कुछ चीज़ें ऐड करूँगी। नमक चेक करके नमक यहाँ पे ऐड करना है और उसके साथ डालना है थोड़ा सा गुड़। गुड़ नहीं था मेरे पास तो मैंने यहाँ पे चीनी डाल दिया था और इसका टेस्ट उतना अच्छा नहीं आता जितना कि हमेशा आता है। फिर इसमें डालना है थोड़ा सा इमली का जूस, या जब प्याज जिंजर गार्लिक का पेस्ट पूरा मसाला रेडी हो जाता है उसी टाइम पे आप चाहें तो एक छोटा टमाटर भी डाल सकते हैं थोड़ा सा खटापन लाने के लिए, लेकिन इमली के जूस से ही इसका टेस्ट अच्छा आता है। और उसके बाद बस इसको थोड़ा सा थिक होने तक का वेट करना है। तो सालन एक साइड में कुक हो रहा है, दूसरे साइड में मेरा ये मटर पुलाव बन करके रेडी हो गया है और उसको बहुत मिक्स नहीं करना है। तो यहाँ पे मैं फोर्क के हेल्प से अच्छे से इसको एक बार मिक्स कर रही हूँ क्योंकि मटर सारे जो है वो ऊपर आ जाते हैं और चावल पूरा नीचे चला जाता है। तो मेरा lunch box recipe almost done होने वाला है और सबने ब्रश करके सब रेडी भी हो गए हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ आज ऑनियन डोसा। यहाँ पे ग्रीसिंग करके और ऑनियन डोसा बना दिया। इसके साथ मैंने टमाटर की चटनी बनाई हुई थी तो वो भी था। तो मैंने तुरंत तुरंत दे दिया। डोसा का जो बैटर होता है उससे मुझे बहुत हेल्प मिलती है। और साथ में मेरा सालन भी रेडी हो गया, मैंने सबको ब्रेकफास्ट भी दे दिया और सालन को मैंने एक बाउल में यहाँ पे ट्रांसफ़र कर लिया। और ये है मेरा टेस्टी सा matar pulao. matar pulao recipe बहुत अच्छा जाता है सालन के साथ। और अगर आप कोई इसके साथ सब्ज़ी बनाना चाहें तो आप कोई क्रीमी ग्रेवी वाली सब्ज़ी बना सकते हैं, उसके साथ काफ़ी अच्छा जाता है उसका टेस्ट। तो लंच बॉक्स वगैरह दे करके मैंने उन लोग को भेज दिया है। अब मैं अपने लिए बना रही हूँ यहाँ पे एक डोसा। और जब तक डोसा कुक होता है तब तक मैं किचन की थोड़ी बहुत क्लीनिंग कर लेती हूँ, क्योंकि काम करने के टाइम पे काउंटर टॉप बहुत गंदा हो जाता है। तो ये है रोज़मेरी वाला वाटर जो मैंने सुबह बॉयल किया था, तो बहुत जल्दी में थी तो मैंने साइड में रख दिया था। अभी मैं इसको फ़िल्टर करके और इसको मैं एक स्प्रे बॉटल में फ़िल कर लूँगी। तो ये अच्छा खासा पूरा बॉयल हो चुका है और जो इसका मिक्सचर बचेगा इसको मैं पेस्ट बना करके और अपने बालों में बाद में अप्लाई करूँगी। तो ये आराम से I think दो हफ्ते तक आप बाहर रख के यूज़ कर सकते हैं, फ्रिज में रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैंने लास्ट टाइम वाला देखा मेरा स्मेल नहीं आया, कुछ भी ख़राब नहीं हुआ। मेन ये है कि जो भी हेयर्स पे हम चीज़ें लगाते हैं वो फ्रिज में जाती हैं तो फिर उसको बाहर रखो, फिर उसको नॉर्मल करो, फिर उसको अप्लाई करो, तो काफ़ी टाइम लग जाता है और इसकी वजह से थोड़ा सा आलस करके हम चीज़ों को छोड़ भी देते हैं। और क्वांटिटी थोड़ा कम बनाइएगा, जितना आप यूज़ कर सकते हैं उतना ही बनाइएगा। तो ये रेडी हो गया है मेरा hair serum और इसको अप्लाई करने के लिए कुछ भी नहीं करना है, बस बालों में सेक्शन बनाना है और इसको अप्लाई करना है। तो ये था आज का मेरा व्लॉग। I hope आपको अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching my videos. Bye bye and take care.